गुड इवनिंग फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज 30 अगस्त है और 30 अगस्त में क्या क्या बैंकिंग न्यूज आया है तो सब कुछ आपके साथ हम डिस्कस करना चाहते हैं दोस्तों। लेकिन डिस्कस करने से पहले प्लीज प्लीज आप लोग मेरा चैनल को लाइक कर लीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है दोस्तों उसको एनेबल करके रखिए, क्योंकि इन फ्यूचर अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करते हो मेरे चैनल में तो तुरंत आपके पास वो वीडियो पहुंच जाएगा। सो प्लीज प्लीज मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों मैं इंस्टाग्राम में भी हूँ, आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो। मेरा चैनल का नाम है Knowledge IQ TV. दोस्तों एक चीज मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगता है दोस्तों, क्योंकि जब हम ऑफिस में हैं, नहीं तो कोई भी सर्कुलर आ गया, उसके साथ साथ कोई भी अपडेट आ गया, तो जल्दी से जल्दी हम वीडियो बना नहीं सकते हैं, क्योंकि बहुत सारा प्रॉब्लम आते हैं, ऑफिस में एम्प्लॉय रहते हैं, तो हम वीडियो बनाना नहीं चाहते उस टाइम में। तो हम लोग क्या करते उस टाइम में कोई भी अपडेट और सर्कुलर अगर आ गए तो हम उसको अपलोड कर देते मेरा Knowledge IQ TV में। सो प्लीज़ मेरा एक रिक्वेस्ट है आपसे, आप लोग प्लीज़ मेरा Knowledge IQ TV को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत व्यूअर मुझे बताते हैं सर मेरा पेंशन कितना होगा ये सर्कुलर के बारे में, तो ज़्यादा से ज़्यादा हम कमेंट नहीं दे पाते हैं क्योंकि हम उस टाइम में ऑफिस में रहते हैं। तो आप प्लीज़ Knowledge IQ TV को फॉलो कर लीजिए, आपको सारे क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। दोस्तों मेरा एक बंगाली चैनल भी है, बैंकिंग अपडेट बंगाली बोल के। दोस्तों इस चैनल का सपोर्ट चाहिए आप लोगों का, और आप लोग इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हो एक क्लिक करके, मींस इसका सब्सक्राइबर बटन आप एक बार क्लिक कर लीजिए तो सब्सक्राइबर मेरे पास आ जाएगा। तो जो मेरा जो बंगाली व्यूअर्स है उन लोगों को भी बंगाली में, क्योंकि दोस्तों मैं एक चीज आपको बताती हूँ, बहुत सारे लोग हिंदी नहीं समझते, इसलिए मैं बंगाली में भी वीडियो बनाती हूँ, क्योंकि बंगाली मेरा मदर टंग है। और जो व्यूअर्स मुझे बता रहे हैं इंग्लिश में आप क्यों नहीं वीडियो बनाते, तो उन लोगों के लिए मैं रिक्वेस्ट करती हूँ सर आप दो दिन से तीन दिन वेट कर लीजिए, इंग्लिश वीडियो चैनल बहुत जल्दी आने वाला है। दोस्तों आइए आज का जो टॉपिक है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। दोस्तों ये जो वीडियो आज हम बनाए हैं ओनली फॉर इलेवेंथ बाईपार्टर, जो इलेवेंथ बाईपार्टर का फैमिली पेंशनर है उसके साथ साथ पेंशन का डीए, फैमिली पेंशन और डीए कैलकुलेटर, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। दोस्तों इधर में भी पहले ही एक सर्कुलर है एआईबीए की तरफ से, a GOOD AMOUNT OF FAMILY PENSION for those who retired during the 11 bipartite settlement period ranging from rupees 15k to, uh, to 73k. Sub-staff to scale 7 officers. 7 scale 5 and above benefited much because of the removal of the maximum ceiling. Earlier scale 2 and scale 8 were drawing the same maximize family pension. तो इसका मतलब क्या हुआ, जो 11 बाइपार्टाइट का हमारा फैमिली पेंशन पेंशनर साथी है, उन लोगों का फैमिली पेंशन न्यूनतम 15,000 से लेके 73,000 तक फैमिली पेंशन जा सकते, सब स्टाफ से लेकर अप टू स्केल 8 ऑफिसर्स तक, और बहुत ज़्यादा बेनिफिटेड हुआ है। तो एक एक करके हम डिस्कस करेंगे इस सर्कुलर के बारे में। और सेकेंड जो टॉपिक है दोस्तों, वो pension DA and FP DA calculator. दोस्तों हमारे एक साथी ने एक कैलकुलेशन करके हम लोगों को बताया है लास्ट 10 मंथ्स में आपको कौन सा अमाउंट पे हुआ है और लास्ट मंथ में आपका पे कौन सा है। आपका जो पीपीओ है दोस्तों, उस पीपीओ में लास्ट ड्रॉन पे लिखा हुआ है। तो लास्ट ड्रॉन जो पे आपका पीपीओ में लिखा हुआ है, उस अमाउंट को लीजिए और उसके साथ साथ उस अमाउंट को एक्सेल शीट में पुट कीजिए और अपना फैमिली पेंशन आप लोग देख सकते हो। क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स कमेंट किए, मेरा माँ का फैमिली पेंशन है 6000, मेरा फैमिली पेंशन है 8000। तो दोस्तों एक एक करके हम रिप्लाई नहीं दे सकते, इसीलिए आप मेरा यूट्यूब कम्युनिटी, यूट्यूब में कम्युनिटी बोल के एक टैब है, अगर आप मेरा यूट्यूब पेजेस में जाते हो तो कम्युनिटी बोल के एक टैब है, उस टैब में जाइए और उस टैब में एक एक्सेल शीट हमने अपलोड कर दिया है। उस एक्सेल शीट को अपना लैपटॉप नहीं तो अपना पीसी में ओपन कीजिए। अगर आप मोबाइल में हो तो मोबाइल में भी आप ओपन कर सकते हो। ओपन करने के बाद उसको आप डाउनलोड कर लीजिए और आपका पीपीओ में, पीपीओ में जो लास्ट ड्रॉन है उसको उधर में पुट कर दीजिए। तो टोटल फैमिली पेंशन आप लोगों को, टोटल फैमिली पेंशन आप लोगों को मिल जाएगा। कितना फैमिली पेंशन आपका आया है, बेसिक पेंशन प्लस डीए करके, ठीक है। अभी दोस्तों जो सर्कुलर है all India bank employees association का, एक एक करके हम समझते हैं। दोस्तों आज तो मैं बोला 30 अगस्त है और 30 अगस्त में pension, family pension under 11 BPS. दोस्तों ये सर्कुलर ओनली फॉर 11 बाइपार्टाइट के लिए स्पेशल एआईबीए ने सर्कुलेट किया है सारे, अ, ब्रांच मेंबर को, उसके साथ साथ फैमिली पेंशनर को।
तो एक एक करके समझेंगे हम। फॉर पे फॉर मैक्स, इससे पहले मैं और एक चीज बता देती हूँ, ये वाला जो सर्कुलर आपको मिल जाएगा मेरा Knowledge IQ TV का इंस्टाग्राम पेजेस में। तो जल्दी से जाइए मेरा Knowledge IQ TV, TV के इंस्टाग्राम पेजेस में फॉलो कीजिए और इसको डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों इधर में जो for pay for at maximum मतलब जो Sub-staff है उसका फैमिली पेंशन होगा 6,365 और डीए उन, उन, उन लोगों को मिलेगा 1,769। तो टोटल हो गया eight hundred one, eight thousand one hundred thirty four, मतलब आपका अभी फैमिली पेंशन 8,134 है। रिवाइज्ड पेंशन होने के बाद आप लोगों को मिल जाएगा 14,950, मतलब लगभग लगभग आपका 15,000 रुपीज। तो सितंबर 2021 में आपका इंक्रीज होगा 6,816। उसके बाद क्लार्क और स्पेशल असिस्टेंट को भी टोटल फैमिली पेंशन रिवीजन करके मिल सकते हैं 28,286 और आपका इंक्रीज हो सकते हैं 14,143। उसके साथ साथ स्केल 1 में ऑफिसर स्केल 1 आते और स्केल 2 में मैनेजर आते, स्केल 3 में जनरल मैनेजर आते। तो आप पूरे चीज को इधर में जाके देख सकते हो। इधर में दोस्तों जो फैमिली पेंशन रिवाइज्ड किया गया है बैंक्स ऑन जो लोग 11 नवंबर 2027 को रिटायर्ड हुआ है, उसके बाद उनका मृत्यु भी हो चुका है आफ्टर रिटायरमेंट, उन लोगों को पेंशन इंक्रीज हो सकते 6,816। उसके बाद क्लार्क, स्पेशल असिस्टेंट, ग्रेजुएट और, अ, उसके साथ साथ जो, अ, सी ए ए आई आई बी है, a max of, अ, पे स्केल, तो उनको इंक्रीज हो सकते हैं 14,143। स्केल 1 को इंक्रीज हो सकते हैं 16,335। दोस्तों इस टाइप से आप लोग समझ में आपको नहीं आएगा, तो जो मैं कम्युनिटी में जो एक कैलकुलेशन करके दिए हैं उस कैलकुलेशन में अपना पीपीओ का टोटल अमाउंट दीजिए, आपका कैलकुलेशन आ जाएगा, ठीक है। और इस सर्कुलर को आप मेरा इंस्टाग्राम पेजेस में जाके भी देख सकते हो। उसके साथ साथ officer scale 3, officer scale 4, officer scale 5, officer scale 7 means DOI general manager, deputy general, general manager, assistant general manager, उसके साथ साथ general manager at max of pay scale और स्केल 8 में चीफ जनरल मैनेजर, जिसका इंक्रीज हो सकते 55,763। दोस्तों आज का वीडियो यही था। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिए और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। आप बहुत सारे लोग देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं, नहीं करते हो, तो प्लीज मैं सपोर्ट करती हूँ, आप लोग प्लीज मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू सो मच दोस्तों, वीडियो इधर ही खत्म करते हैं। Thank you.